हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? इस वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं RRB ALP के ऊपर। RRB ALP आपने सीबीटी टू एग्जाम दिया, आपका Part B अच्छा नहीं गया, तो आप सभी के लिए बहुत बुरी खबर है, बहुत बेकार खबर है। तो चलिए इस पर बात करने जा रहे हैं। Part B में Normalisation नहीं किए जाएंगे, इसका ऑफिशियल तौर पर मैं आप सभी को आगे दिखाने जा रहा हूं अपडेट। और साथ में हम लोग बात करेंगे यहाँ पर अभी हम कर क्या सकते हैं। अभी के पास समय है अभी, तो अभी कुछ मेहनत करते हैं तो शायद हो सकता है, पर कंफर्म नहीं है। यदि आप मेहनत करते तो शायद हो सकता है। तो चलिए इस पर बात करने जा रहे हैं। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें, शेयर करना बहुत ज़रूरी है, लोग ज़्यादा से ज़्यादा लोग मेल कर सकें, इसलिए शेयर जरूर करें और साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलिए इस पर बात करते हैं। तो अभी हम लोग आरआरबी कोलकाता के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल अकाउंट पर आ गए हैं। तो यहाँ पर एक ट्वीट किए गए हैं, तो इस ट्वीट पर हम लोग क्लिक करते हैं तो इस पर यहाँ पर पूछे गए थे तो सभी आरआरबी में Part B में टेक्निकल जो डिफरेंट ट्रेड थे, अलग-अलग शिफ्ट में हुए और सभी के अलग-अलग ईच जितने भी ट्रेड थे सभी के अलग-अलग ट्रेड थे। तो यहाँ पर डिफरेंट डिफिकल्टी लेवल, सभी के अलग-अलग डिफिकल्टी लेवल थे। तो यहाँ पर Normalisation किए जाएंगे या नहीं किए जाएंगे, ये चीज़ पूछे गए थे अतुल ओझा की ओर से ट्विटर हैंडल अकाउंट के ऊपर। तो यहाँ पर रिप्लाई आया है आरआरबी कोलकाता बोर्ड से, Part B Qualifying Nature का एग्जाम था, क्वालिफाइंग नेचर के एग्जाम थे ओनली, तो No Normalisation For Part B, तो Normalisation नहीं किए जाएंगे Part B में। तो अब भी आपके पास समय अच्छा खासा है, यदि आप मेल करते हैं, रेलवे बोर्ड को रिक्वेस्ट करते हैं, ट्विटर हैंडल अकाउंट पर आप ट्वीट करते हैं, तब जाकर आपको शायद हो सकता है कि आपको बेनिफिट हो जाए कि यहाँ पर Normalisation Part B में कर दिए जाए। नहीं तो यदि Normalisation नहीं होते हैं तो मैक्सिमम नंबर में वैसे लोग हैं जो लोग 18, 17, 23, 27, 28 के आसपास बीच में हैं। तो ऐसा स्थिति आ जाएगा, रिजल्ट लगभग 3 लाख से लेकर 4 लाख से ज़्यादा नहीं होंगे। यहाँ पर 8 गुना रिजल्ट लेना है टोटल पोस्ट का, तो 8 गुना भी फुलफिल नहीं हो पाएगा यहाँ पर रिजल्ट में। इस सिचुएशन से यदि हम लोग देखें यहाँ पर Part B में Normalisation नहीं किए जाते हैं तो, तो देखिए क्या होता है। तो अभी के लिए तो सिर्फ यही अपडेट है। तो आप यदि आप करते हैं और ये ट्विटर हैंडल अकाउंट के ऊपर कहा गया, तो इसलिए मैंने आपसे ज़रूरी था कि बता दूं, आप लोग थोड़ा सा मेहनत करते हैं, आपके पास सही समय में आप थोड़ा सा मेहनत कर लेते हैं तो शायद आपके लिए बेहतर हो जाए। क्योंकि मैक्सिमम लोगों का नंबर जो ऐसे स्टूडेंट है जिनके स्कोर 18, 17, 22, 23 इसी के आसपास हैं। कुछ ही लोग हैं जो लोग 60, 70, आ, 50, 55, 45 के आसपास गए हैं। नहीं तो मैक्सिमम लोगों का जो 23, 22 तक ही लगाए, उसके बाद तुक्का लगाए, 18 लगाए, उसके बाद तुक्का बनाए। तो यहाँ पर तुक्का में दो, यदि आपका किस्मत साथ दे दिया तो ठीक है, नहीं साथ दिया तो, तो आप समझते ही हैं। तो कल उम्मीद है कि कल आज रात के शायद 9 बजे, आधा घंटा बचे हैं, तो शायद 9 बजे तक आप चेक कर लें ऑफिशियल वेबसाइट पर आंसर किया जाए। नहीं आता है तो कल आपको, कल मॉर्निंग में टाइम तो लिखा हुआ है 1 बजे, पर उससे पहले ही आंसर किए आएंगे। जब भी उम्मीद है कि उससे पहले ही आंसर किए आएंगे, पर देखते हैं क्या होता है। ऑफिशियल वेबसाइट पर हम लोग विजिट करते रहते हैं। तो चलिए आज की वीडियो में बस इतना ही। आप सभी को ये बताने के लिए किया था सिर्फ ये वीडियो। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जय हिंद, जय भारत।